हेलो फ्रेंड, मैं हूं वरुण और आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Team में। तो आज की इस क्लास में हम UP triple S PET, UP police, Bihar police और अदर एग्जाम जिसमें हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके लिए हम प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। तो इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो प्रीवियस ईयर किसी न किसी परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हमने इस क्लास में लिए हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही साथ हमें इस क्लास का फीडबैक आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हृदय पवित्र तो सब कुछ ठीक के अर्थ में लोकोक्ति है। हृदय पवित्र तो सब कुछ ठीक के अर्थ में लोकोक्ति बताना है। तो ऑप्शन ए है मान न मान मैं तेरा मेहमान, ऑप्शन बी है मार मार कर हकीम बनाना, ऑप्शन सी है पराये धन पर लक्ष्मी नारायण और ऑप्शन डी है मन चंगा तो कटौती में गंगा। तो हृदय पवित्र तो सब कुछ ठीक, इस लोकोक्ति का अर्थ हमको बताना है। तो इसका अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ होगा कि मन चंगा तो कटौती में गंगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, वाराणसी गोरखपुर आरा के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है? वाराणसी गोरखपुर आरा के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है? तो ऑप्शन ए है अवधी, ऑप्शन बी है भोजपुरी, ऑप्शन सी है कौरवी और ऑप्शन डी है मैथिली। तो वाराणसी और गोरखपुर, वाराणसी गोरखपुर और आरा के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है? तो इसके मध्य क्या है? भोजपुरी भाषा बोली जाती है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, शुद्ध वर्तनीय का चयन कीजिए। ठीक है, आपको बताना है कि इसमें से वर्तनीय रूप से कौन शुद्ध लिखा गया है। तो ऋषि इसमें से कौन वर्तनीय रूप से सिद्ध शुद्ध लिखा गया है? तो ऋषि कैसे लिखा जाता है? तो ऋषि और षटकोण स पे छोटी की मात्रा होगी, तो कौन सा ऑप्शन? तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, अगला देखते हैं हम। अगला, निम्नलिखित में किशोरी लाल गोस्वामी रचित कहानी कौन सी है? ठीक है, हमको बताना है कि किशोरी लाल गोस्वामी रचित कहानी कौन सी है। तो ऑप्शन ए है प्लेग की, प्लेग की चुड़ैल, ऑप्शन बी है पंडित और पंडितानी, ऑप्शन सी है इंदुमती और ऑप्शन डी है ग्यारह वर्ष का समय। तो किशोरी लाल गोस्वामी द्वारा रचित कहानी इसमें से कौन सी है? तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा इंदुमती। क्या है? किशोरी लाल गोस्वामी जी द्वारा रचित क्या है? ये कहानी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विदेशी शब्द विदेशी नहीं है? ठीक है, आपको बताना है कि कौन इसमें विदेशी नहीं है। तो ऑप्शन ए है कमरा, ओ सॉरी, ऑप्शन ए है कमर, ऑप्शन बी है कमरा, ऑप्शन सी है कमेटी और ऑप्शन डी है कान। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जो विदेशी शब्द नहीं है? तो क्या है कि कान क्या है? ये कान ये विदेशी शब्द नहीं है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ठीक है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है हमको बताना है। तो ऑप्शन ए है मंत्रणा, ऑप्शन बी है सभा, ऑप्शन सी है मंडली और ऑप्शन डी है न्याय। तो इसमें पुल्लिंग कौन सा होगा?
तो इसमें पुल्लिंग होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। क्या है? न्याय क्या है? ये पुल्लिंग शब्द है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य जीवन में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ के अलावा एक आश्रम और भी है, वह चौथा आश्रम कौन सा है? ठीक है, आपको बताना है कि वह चौथा आश्रम कौन सा है। पहला आश्रम ब्रह्मचर्य है, दूसरा गृहस्थ है और तीसरा वानप्रस्थ है, चौथा हमको बताना है। तो ऑप्शन ए है दंड, ऑप्शन बी है मोल, ऑप्शन सी है संन्यास और ऑप्शन डी है क्षत्रिय। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? चौथा आश्रम कौन सा है? तो चौथा आश्रम होता है संन्यास। ठीक है, पहला होता है ब्रह्मचर्य, दूसरा ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और एक संन्यास होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है कि निर्देश 9 से 11 गद्यांश पढ़ें एवं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चुनें। ठीक है, तो 9 नंबर हमारा क्वेश्चन है कि आज सबसे बड़ा संकट क्या है? आज सबसे बड़ा संकट क्या है? तो ऑप्शन ए है मनोरंजन, ऑप्शन बी है रोजगार, ऑप्शन सी है गरीबी और ऑप्शन डी है जनसंख्या। तो चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं और इसका आंसर देते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो अक्सर दूरदर्शन अक्सर दूरदर्शन पर परिवार नियोजन के कार्यक्रम और विज्ञापनों को लेकर सवाल उठाए जाते हैं कि ये विज्ञापन बच्चों पर बुरा असर डाल रहे हैं, बच्चों को समय से पहले प्रौढ़ बना रहे हैं। क्या सचमुच इस तरह के विज्ञापन समाज के लिए अहितकर है? यह तथ्य सभी एक स्वर में स्वीकारते हैं कि आज बढ़ती आबादी सबसे बड़ा संकट है, परंतु बढ़ती आबादी पर रोक पर रोक के लिए कौन से कारगर उपाय किए जाएं, यह चिंता का बिंदु रहा है। निश्चय निश्चय ही जनसंख्या पर नियंत्रण में संचार माध्यमों द्वारा ज्ञापित संदेश जनमानस में व्याप्त असर डालते हैं। तो आज सबसे बड़ा बड़ा संकट क्या है? तो इसमें क्या लिखा है कि आज सबसे बड़ा वो संकट है क्या? जनसंख्या। ठीक है, इसमें क्या है? जनसंख्या है। जनसंख्या नियंत्रण सबसे बड़ा संकट है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है दस नंबर की प्रौढ़ का अर्थ बताइए। प्रौढ़ का अर्थ बताना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन ए अपरिपक्व अपरिपक्व, ऑप्शन बी है अनुभवहीन, ऑप्शन सी है वयस्क और ऑप्शन डी है अशक्त। तो प्रौढ़ का अर्थ क्या होता है? तो प्रौढ़ का अर्थ होता है, प्रौढ़ मतलब वयस्क हो जाना। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है कौन सा शब्द उपाय से संबंधित नहीं है? ठीक है, कौन सा शब्द उपाय से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन ए है तरकीब, ऑप्शन बी है साधन, ऑप्शन सी है विलक्षण और ऑप्शन डी है युक्ति। तो कौन सा शब्द उपाय से संबंधित नहीं है? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो विलक्षण क्या है, ये उपाय से संबंधित नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है कौन सा विशेषण निश्चित संख्यावाचक विशेषण नहीं है? ठीक है, आपको बता रहा है कि कौन सा विशेषण निश्चित संख्यावाचक विशेषण नहीं है। तो ऑप्शन है कुत्ते के लिए दो मीटर कपड़ा चाहिए, ऑप्शन बी है एक किलो आम से ज़्यादा मत लाना, ऑप्शन सी है सैकड़ों लोग मारे गए और ऑप्शन डी है चाय में पचास ग्राम चीनी डालना। तो हमको बताना है कि कौन निश्चय निश्चित संख्यावाचक विशेषण नहीं है, वो बताना है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो ये होगा कि यहाँ पे क्या है कि सैकड़ों लोग मारे गए, ये क्या है, ये यहाँ पे लोगों की संख्या क्या है, निश्चित नहीं है। तो ये कौन सा होगा, हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ये क्या है, ये निश्चित संख्यावाचक विशेषण नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है पुष्कर का अर्थ बताइए। ठीक है, पुष्कर का अर्थ बताना है कि पुष्कर का अर्थ क्या होगा। तो ऑप्शन ए है नदी का नाम, ऑप्शन बी है मूसक, ऑप्शन सी है ट्रेन का नाम और ऑप्शन डी है सरोवर। तो पुष्कर का अर्थ क्या होगा? तो पुष्कर का अर्थ होगा सरोवर, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है मैंने आम ले लिया का बहुवचन क्या होगा? मैंने आम ले लिया का बहुवचन हम बनाना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन है मैंने आम ले लिए हैं, ऑप्शन बी है मैंने आम लिए हैं, ऑप्शन सी हमने आम ले लिए हैं और ऑप्शन डी हमने आम ले लिए हैं, ले लिया है। तो मैंने आम ले लिया है, इसका बहुवचन क्या होगा? तो इसका बहुवचन होगा कि मैंने आम ले लिए हैं, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मैंने आम ले लिए हैं, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है जटिल का अर्थ बताइए। जटिल का अर्थ बताना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन ए है व्यर्थ, ऑप्शन बी है पेचीदा, ऑप्शन सी है असंभव और ऑप्शन डी है गंदा। तो जटिल का अर्थ क्या होगा? तो जटिल का अर्थ होगा पेचीदा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे दिए गए विकल्प में से सही वाक्य चुनिए। ठीक है, आपको बताना है कि इस विकल्प में कौन सा सही वाक्य है। तो ऑप्शन ए है कि मैंने आपसे प्रणाम किया था, ऑप्शन बी है मैं आपको प्रणाम किया हूँ, ऑप्शन सी है मैंने आपको प्रणाम किया था और ऑप्शन डी है मैं आपको प्रणाम किया था। तो इसमें सही वाक्य कौन सा है? तो इसमें सही वाक्य होगा कि मैंने आपको प्रमाण प्रणाम किया था, मैंने आपको प्रणाम किया था, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। गाढ़ा शब्द का विलोम बताइए। गाढ़ा का विलोम बताना है। तो ऑप्शन ए है पतला, ऑप्शन बी है सुख, ऑप्शन सी है गड्ढा और ऑप्शन डी है ढीठ। तो गाढ़ा का विलोम क्या होगा? तो गाढ़ा का विलोम होगा पतला, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है जिंदगी नामा के लेखक कौन है? जिंदगी नामा के जिंदगी नामा के लेखक कौन है बताना है। तो ऑप्शन ए है कृष्णा सोबती, ऑप्शन बी है केदारनाथ सिंह, ऑप्शन सी है कैफी आजमी और ऑप्शन डी है कालिदास। तो जिंदगी नामा के लेखक कौन है? तो जिंदगी नामा के लेखक हैं Krishna Sobti, option number A सही होगा। अगला है यह कथा उस समय की है जब लंका जाने के लिए भगवान श्री राम ने सेतु, यहाँ पे डैश है, के पूर्व समुद्र तट पर शिवलिंग, फिर यहाँ पे भी डैश से किया था। रिक्त स्थान की, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है कि यहाँ पे कौन सा उचित वाक्य भरा जाएगा, सॉरी कौन सा उचित शब्द भरा जाएगा। तो ऑप्शन, तो चलिए इसको हम भरते हैं। तो क्या है कि यह कथन उस समय की है, यह कथा उस समय की है जब लंका जाने के लिए भगवान श्री राम ने सेतु, ठीक है, भगवान श्री राम ने सेतु, सेतु का क्या निर्माण किया था। क्या, तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, यहाँ पे निर्माण, निर्माण, निर्माण के पूर्व समुद्र तट पर शिवलिंग, शिवलिंग की क्या की थी, शिवलिंग स्थापित किया था। क्या स्थापित, ठीक है, स्थापित किया था। तो इसके अनुसार कौन सा ऑप्शन सही हो गया, तो ये हो गया ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, अगला है मिलजुल, मिलजुल मन किसकी रचना है, मिलजुल मन किसकी रचना है, तो ऑप्शन ए है नासिरा शर्मा, ऑप्शन बी है चित्रा मुदगल, ऑप्शन सी है ममता कालिया और ऑप्शन डी है मृदुला गर्ग। तो मिलजुल मन किसकी रचना है, तो मिलजुल मन मृदुला गर्ग की रचना है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है विकल्प में से स्त्रीलिंग शब्द का चयन करें। ठीक है, स्त्रीलिंग शब्द बताना है कि इसमें से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा होगा। तो ऑप्शन ए है राजन, ऑप्शन बी है अग्रजा, ऑप्शन सी है छात्र और ऑप्शन डी है सागर। तो इसमें से स्त्रीलिंग कौन सा होगा, तो इसमें अग्रजा क्या है, ये स्त्रीलिंग है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं, दिए गए विकल्प में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। ठीक है, शुद्ध वाक्य बताना है कि इसमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो ऑप्शन ए है मोरों के पंख सुंदर होता है, मोरों के पंख सुंदर होता है। ऑप्शन बी है मोर के पंख सुंदर होते हैं, ऑप्शन सी है मोर का पंख सुंदर होता है और ऑप्शन डी है मोरों के पंख सुंदर होते हैं। तो इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा होगा, तो इसमें शुद्ध वाक्य होगा कि मोर के पंख सुंदर होते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं हम। आगे है ब्रह्मा, यहाँ पे डैश है, महेश, ये तीनों, फिर यहाँ पे डैश है, जगत का संचालन करती हैं। ठीक है, ब्रह्मा डैश महेश, ये तीनों डैश है, फिर जगत का संचालन करती है। रिक्त स्थान के लिए उचित विकल्प विकल्प कौन सा होगा। ठीक है, यहाँ पे भरना है। तो हमारा ऑप्शन ए है विष्णु शक्तियाँ, ऑप्शन बी है कृष्ण देवियाँ और ऑप्शन सी है शिव भगवान और ऑप्शन डी है ऋषि देवता। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, तो चलिए इसको हम भरते हैं। तो क्या है कि ब्रह्मा, ब्रह्मा फिर उसके बाद विष्णु महेश, क्या है ब्रह्मा विष्णु, ब्रह्मा विष्णु महेश, ये तीनों क्या है, ये तीनों शक्तियां ये तीनों शक्तियाँ जगत का संचालन करती हैं, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसके अनुसार? तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम। आगे है, दिए गए विकल्प में से सही वाक्य चुनिए, ठीक है। सही वाक्य बताना है कि कौन सा है। तो ऑप्शन ए है ललित को दो बेटियां हैं, ऑप्शन बी है कर्म ही जीवन की कसौटी है, कसौटी है, और ऑप्शन सी है डर के मारे चोर दौड़ गया, ऑप्शन डी है परिवर्तन से ही विकास के चरण आगे बढ़ते हैं। तो इसमें सही वाक्य कौन सा होगा? तो इसमें सही वाक्य होगा कि परिवर्तन से ही विकास के चरण आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है पीपर पात सरिस मंडोला, पीपर पात उपमा अलंकार का कौन सा अंग है? ठीक है, पीपर पात सरिस मंडोला में पीपर पात उपमा अलंकार का कौन सा अंग है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है वाचक, ऑप्शन बी है उपमेय, ऑप्शन सी है साधारण धर्म और ऑप्शन डी है उपमान। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो पीपर पात उपमा अलंकार का कौन सा अंग है? तो ये उपमान है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द हमको बताना है। तो ऑप्शन ए है कुछ, ऑप्शन बी है थोड़ा, ऑप्शन सी है लेकिन और ऑप्शन डी है परंतु। तो किंचित तत्सम शब्द का तद्भव क्या होगा? तो इसका होगा ऑप्शन नंबर ए कुछ क्या होगा, सही होगा, ठीक है। किंचित का तत्सम का तद्भव होगा कुछ। अगला है सिधार का गुण स्वभाव डैश और रिक्त और है, रिक्त स्थान के लिए उचित विकल्प चुनिए। और के बाद यहाँ पे भी डैश है, ठीक है, ये छूट गया है। तो क्या है कि सियार है, ये सियार का गुण स्वभाव डैश और यहाँ पे डैश है, इस यहाँ पे भरना है। तो ऑप्शन ए है कुछ, ऑप्शन बी है धूर्तता, यहाँ पे धूर्तता है, चालाकी, और ऑप्शन सी है लेकिन, और ऑप्शन डी है गंदा विभत्स। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो क्या है कि सियार का गुण स्वभाव क्या है, धूर्तता और चालाकी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है झूठा सच के लेखक कौन है? झूठा सच के लेखक कौन है? तो ऑप्शन ए है यशपाल, ऑप्शन बी है कबीर, ऑप्शन सी है विष्णु प्रभाकर और ऑप्शन डी है मैथिली शरण गुप्त। तो झूठा सच के लेखक कौन है? तो झूठा सच के लेखक है यशपाल, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला देखते हैं हम। अगला है हिंदी वर्तनी के आधार पर सही वाक्य का चयन करें, ठीक है। हिंदी हिंदी वर्तनी के आधार पर सही वाक्य का चयन करता है। तो ऑप्शन ए है तुम इसका दाम देते जाओ, ऑप्शन बी है तुम इसे इसके दाम देते जाओ, ऑप्शन सी है तुम इसका दाम देते जाओ और ऑप्शन डी है तुम इसके दाम देते जाओ। तो इसमें से सही वाक्य कौन सा होगा? तो तुम इसके दाम देते जाओ, तुम इसके दाम देते जाओ, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, अगला है पायो जी मैंने राम राम रतन धन पायो पंक्ति के आधार पर सही अलंकार चुनिए। ठीक है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो पंक्ति के आधार पर सही अलंकार बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो ऑप्शन ए अनुप्रास, ऑप्शन बी है उत्प्रेक्षा अलंकार, ऑप्शन सी है रूपक अलंकार और ऑप्शन डी है उपमा अलंकार। तो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें होगा क्या है? रूपक अलंकार होगा। ठीक है, रूपक अलंकार ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है उपमा अलंकार में उप का अर्थ क्या है? ठीक है, उपमा अलंकार में उप का अर्थ क्या है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है तौलना, ऑप्शन बी है ऊपर, ऑप्शन सी है बादल और ऑप्शन डी है समीप। तो उपमा में उप का अर्थ क्या है? तो उप का अर्थ है समीप। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो ऑप्शन ए बड़ा काम करना, ऑप्शन बी है गदगद गद्दार होना, ऑप्शन सी है भाग जाना और ऑप्शन डी है कलंकित होना। तो काफूर होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो काफूर होना मुहावरे का अर्थ होगा भाग जाना, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है रेहन पर मपू किस लेखक का उपन्यासकार है? ठीक है, हमको बताना है कि ये इसने किस लेखक ने ये उप-, ये उपन्यास लिखा है। तो ऑप्शन ए है काशीनाथ सिंह, ऑप्शन बी है गोविंद मिश्र, ऑप्शन सी है मैत्री पुष्प और ऑप्शन डी है दूधनाथ सिंह। तो कौन इस लेखक, इस उपन्यासकार के लेखक कौन है? तो ये है Kashinath Singh, option number A सही होगा। अगला है लाल पीला होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? लाल पीला होना मुहावरे का सही अर्थ बताना है। तो ऑप्शन ए है बहुत क्रोध करना, ऑप्शन बी है बिल्कुल बदल जाना, ऑप्शन सी है अत्यधिक घमंड होना और ऑप्शन डी है लाल और पीला रंग डालना। तो लाल पीला हो, होना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो ये होगा बहुत क्रोध करना, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, अगला देखते हैं हम। अगला है विकल्पों में से पुल्लिंग शब्द का चयन करें। ठीक है, पुल्लिंग शब्द बताना है कि इसमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा होगा। तो ऑप्शन ए है तेजस्वी, ऑप्शन बी है तपस्विनी, ऑप्शन सी है हंसिनी और ऑप्शन डी है परोपकारिणी। तो पुल्लिंग शब्द कौन सा होगा इसमें? तो इसमें पुल्लिंग शब्द होगा तेजस्वी। तेजस्वी क्या है? ये पुल्लिंग शब्द है। ठीक है, अगला देखते हैं हम। वह बहुत, वह काम बहुत ढंग से करते हैं, वह काम बहुत ढंग से करते हैं वाक्य का काल पहचानिए। ठीक है, काल बताना है कि इसमें कौन सा काल है। तो ऑप्शन ए है सामान्य वर्तमान काल, ऑप्शन बी है सामान्य भूतकाल, ऑप्शन सी है सामान्य भविष्य काल और ऑप्शन डी है संभाव्य भविष्य काल। तो वह काम बहुत ढंग से करते हैं, इसमें कौन सा काल होगा?
तो इसमें होगा हमारा सामान्य वर्तमान काल। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, सुप्त का विरुद्धार्थी शब्द बताइए। ठीक है, सुप्त का विरुद्धार्थी शब्द बताना है तो ऑप्शन ए है पालक, ऑप्शन बी है पौरस्त्य, ऑप्शन सी है गर्मी और ऑप्शन डी है जागृत। तो सुप्त का विरुद्धार्थी शब्द क्या होगा? तो ये होगा हमारा सुप्त का विलोम क्या होता है? तो सुप्त का विलोम होता है जागृत। ठीक है, सुप्त का विलोम जागृत होता है, जागृत नहीं होता है। तो यहाँ पे हम इसको जागृत बना लेंगे और ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, अगला है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में भारत की प्राचीन काल की के यहाँ पे डैश है से फिर डैश लेकर इस शताब्दी में प्राप्त महान सफलताओं की एक लंबी और फिर डैश परंपरा रही है। रिक्त स्थान के लिए उचित विकल्प का विकल्प चुनना है कि क्या भरा जाएगा। ठीक है, यहाँ पे डैश नहीं है, यहाँ पे एक ही है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है नवाचारों आहत, ऑप्शन बी उपलब्धियों अनूठी, ऑप्शन सी है कर्मों अकाट्य और ऑप्शन डी है विजय अभय। ठीक है, तो चलिए इसको पढ़ते हैं और इसको हम रिक्त स्थान की पूर्ति करते हैं और देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत की प्राचीन प्राचीन काल की के यहाँ पे क्या है, प्राचीन काल के अब क्या उपलब्धियों, ठीक है, उपलब्धियों उपलब्धियों से लेकर इस शताब्दी में प्राप्त महान सफलताओं की एक लंबी और लंबी और क्या है, अनूठी अनूठी परंपरा रही है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं हम। आगे है, लोक में प्रचलित उक्ति जिसका मूल अर्थ बना रहता है और स्वतंत्र रूप से उसका प्रयोग भी किया जाता है, दिए गए विकल्पों में से सही उक्ति का चयन करें। ठीक है, लोक में प्रचलित उक्ति जिसका मूल अर्थ बना रहता है और स्वतंत्र रूप से उसका प्रयोग भी किया जाता है, दिए गए विकल्प में से सही उक्ति का चयन करना है। तो ऑप्शन ए है लोकोक्ति, ऑप्शन बी है मुहावरा, ऑप्शन सी है विशेषण और ऑप्शन डी है सर्वनाम। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो लोक में प्रचलित उक्ति जिसका मूल अर्थ बना रहता है और स्वतंत्र रूप से उसका प्रयोग किया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे लोकोक्ति कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला देखते हैं हम। अगला है, अध्यापिकाएं इस शब्द में वचन के आधार पर निम्नलिखित विकल्प में से सही संधि विच्छेद का चयन करें। ठीक है, इसका संधि विच्छेद का हमको चयन करना है किसके आधार पे? तो वचन के आधार पे। ठीक है, तो ऑप्शन है अध्यापिका प्लस इकाएं, ऑप्शन बी है अध्यापिका प्लस ए, ऑप्शन सी है अध्यापिका प्लस ए और ऑप्शन डी अध्यापिका प्लस ए। तो इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका सही संधि विच्छेद होगा अध्यापिका प्लस ए। ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला देखते हैं हम, अगला, अगला है दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य चुनिए। ठीक है, सही वाक्य हमको चुनना है कि इसमें से कौन सा शुद्ध रूप लिखा गया है। तो ऑप्शन ए तीन नगरों के नाम बताइए, ऑप्शन बी है तीन नगर के नाम बताइए, ऑप्शन सी है तीन नगरों के नाम बताइए और ऑप्शन डी है तीन नगर का नाम बताइए। तो इसमें सही वाक्य कौन सा है? तो इसमें सही वाक्य होगा कि तीन नगरों के नाम बताइए, तीन नगरों के नाम बताइए, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे है मुक्तिबोध, मुक्तिबोध के लिए जय जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ठीक है, मुक्तिबोध के लिए जैन कुमार, जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ऑप्शन ए है साहित्य अकादमी पुरस्कार, ऑप्शन बी है मंगला प्रसाद पारितोषिक, ऑप्शन बी सरस्वती पुरस्कार और ऑप्शन डी है ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो मुक्तिबोध के लिए जैनेन्द्र कुमार को क्या है साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है किस वाक्य में प्रविशेषण नहीं है? ठीक है, हमको बताना है कि इसमें किसमें प्रविशेषण नहीं है। तो ऑप्शन ए है मुझे तो थोड़े थोड़ी ही भूख है, ऑप्शन बी अरे बहुत ही सुंदर फूल है, ऑप्शन सी है आजकल संतरे कुछ ज़्यादा खट्टे हैं और ऑप्शन डी है बच्चे समझदार हो गए हैं। तो किस वाक्य में प्रविशेषण नहीं है वो बताना है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो ये होगा कि बच्चे समझदार हो गए हैं, इसमें क्या है प्रविशेषण नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है निरंतर डैश करने से कामयाबी जरूर हासिल होती है, रिक्त स्थान के लिए उचित विकल्प कौन सा है? ठीक है, यहाँ पे हमको भरना है क्या करना कि कौन सा भरा जाएगा। तो ऑप्शन ए है हंगामा, ऑप्शन बी है कार्य, ऑप्शन सी है चित्कार और ऑप्शन डी है प्रयास। तो निरंतर क्या करने से कामयाबी जरूर हासिल होती है? तो निरंतर क्या है प्रयास करने से कामयाबी जरूर हासिल होती है। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा? प्रयास। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है बोध शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? ठीक है, बोध शब्द का समानार्थी शब्द बताना है। तो ऑप्शन ए है शांत, ऑप्शन बी है विस्मृति, ऑप्शन सी है बोझ और ऑप्शन डी है अनुभूति। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? बोध का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो बोध का समानार्थी शब्द होगा अनुभूति, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है काली घटा का घमंड घटा, काली घटा का घमंड घटा पंक्ति में कौन से अलंकार का प्रयोग किया गया है? ठीक है, अलंकार बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार होगा। तो ऑप्शन ए है प्रश्न अलंकार, ऑप्शन बी है विप्सा अलंकार, ऑप्शन सी है यमक अलंकार और ऑप्शन डी है अनुयोक्ति अलंकार। तो काली घटा का घमंड घटा, इसमें कौन सा अलंकार होगा?
तो इसमें होगा यमक अलंकार। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, थोथा चना बाजे घना मुहावरे के अर्थ का चयन करें। ठीक है, थोथा चना बाजे घना, तो ऑप्शन ए दिखावा बहुत पर, बहुत करना परंतु सार न होना, ऑप्शन बी है चने को बजाना, ऑप्शन सी है चने रूपी खिलौने से खेलना और ऑप्शन डी है बहुत आवाज़ करना। तो थोथा चना बाजे घना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो ये होगा दिखावा बहुत करना परंतु सार न होना। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, अगला है, अधजल गगरी छलकत जाए उक्त मुहावरे के लिए वाक्य बताइए। ठीक है, अधगल अधजल गगरी छलकत जाए इस मुहावरे के लिए वाक्य बताना है। तो ऑप्शन है फूटी हुई गगरी से जल टपकता है, ऑप्शन बी है आधे जल से भरी गगरी छलकत जाती है, ऑप्शन सी है कम गुण गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है और ऑप्शन डी आधे जल से भरी गगरी नहीं लेकर जानी चाहिए। तो अध अधजल गगरी छलकत जाए इस मुहावरे के लिए वाक्य क्या होगा? तो ये होगा कि कम गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, कौन सा? तो ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, कमल का स्त्रीलिंग बताइए। ठीक है, कमल का स्त्रीलिंग बताना है। तो ऑप्शन ए है कमलिनी, ऑप्शन बी है कमली, ऑप्शन सी है कमलिनी और ऑप्शन डी है कामले। तो कमल का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो कमल का स्त्रीलिंग होगा कमलिनी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, छोटा डैश बड़ी बात लोकोक्ति को पूरा करना है, यहाँ पे भरना है कि क्या भरा जाएगा। तो ऑप्शन ए बालक, तो ऑप्शन बी है मुंह, ऑप्शन सी है सिक्का और ऑप्शन डी है साथी। तो छोटा डैश बड़ी बात लोकोक्ति को पूरा करना है, तो क्या है कि छोटा छोटा मुंह बड़ी बात, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।